इस वक्त हम हैं अमेठी के तिरोई में मौजूद नारायणगंज चौराहा पे, ये जानने के लिए कि क्या है इस बार अमेठी का चुनावी मिजाज। स्मृति ईरानी बनाम राहुल गांधी की इस चुनावी जंग में कौन मारेगा बाजी, आइए जानते हैं यहाँ की जनता से। और सबसे पहले मैं शुरुआत करती हूँ सर से, क्योंकि सर यहाँ पे सबसे पहले सीनियर सिटीज़न है। तो सर आपको आ, सर आपका नाम?
हमारा नाम राम तिवारी।
सर आपने देखा होगा कि अमेठी में कई सरकारें आई कई गई, जो कि कहते हैं कि अमेठी जो है कांग्रेस का गढ़ है, कांग्रेस का गढ़ है, यहीं से सब पूरा गांधी परिवार यहाँ से जीता, संसद पहुंचा। क्या लगता है इस बार किसकी लहर?
लोकसभा की बात कर रहे हैं कि आप विधानसभा की बात कर रहे हैं?
लोकसभा की।
लोकसभा में तो राहुल गांधी अब तक जीतते आए हैं, लेकिन फिर हम लोग ज्यों के त्यों हैं। कोई इन्होंने काम नहीं किया हमारे क्षेत्र में दस साल में, कुछ नहीं, एक बम्बा भी नहीं गड़ा कहीं। हाँ, इस वजह से हम लोगों ने मन बना लिया है कि अब की उनको नहीं देना है वोट।
मतलब हमने मन बना लिया इस बार कुछ काम नहीं किया।
हैं? हाँ, नहीं मन जब कुछ काम ही नहीं किए तो वो ऐसे आदमी को देने से क्या फ़ायदा है। चले जाएंगे विदेश, यहाँ आए हैं चुनाव में रहेंगे और एक दिन दो दिन सभा करेंगे, उसके बाद चले जाएंगे प्रदेश, काम खत्म।
आपको भी सर यही लगता है जैसे सर ने कहा है कि राहुल गांधी जो तीन बार यहाँ से सांसद चुने गए लेकिन काम नहीं किया।
जी, एक पैसे का काम नहीं हुआ, एक अठन्नी का भी काम नहीं हुआ। हमेशा वो यहाँ की जनता समझ के छलते रहे और आगे ऐसा लगता है छलते ही रहेंगे। और बाकी विकास तो यहाँ कुछ हुआ नहीं। उनके पिताजी ने एक बस स्टॉप बनवाया था, वो भी खड़ार पड़ा, पता नहीं कितनी जाने चली जाए। एक पैसे का कोई विकास नाम नहीं हुआ। इसलिए हम लोगों ने एक शपथ सी ले ली है कि अब की बार स्मृति ईरानी जी को जिताया जाए, शायद कुछ अपना अलग हो अमेठी, बाकी कुछ विकास नहीं हुआ।
चलिए, इन्होंने तो शपथ ले ली है कि इस बार स्मृति ईरानी को जिताया जाए। चलिए अब इनसे पूछते हैं कि किसे देखते हैं इस बार आप?
राहुल गांधी ने तो 16 साल लगातार 16 बार जो है वो सांसद रह चुके हैं कांग्रेस से। कांग्रेस का अभी तक 16 बार जो है सांसद हुआ है 18 में। राहुल गांधी बनाम कांग्रेस, ये सिर्फ इलेक्शन में आते हैं, उसके बाद पाँच साल दिखाई नहीं देते। विकास इस पैसे का हुआ नहीं। अगली बार हम लोगों से चूक हुई, हम लोगों को वो मेहनत करने की ज़रूरत थी जो नहीं कर पाए। अब की बार इसको हरा करके वापस भेज देना है कि वो वहीं चला जाए जहाँ से आया है। इसको जीतना नहीं है ना,
वापस भेज देना है जहां से आए हैं। क्या कहेंगे भैया, बाकियों ने तो कहा है इस बार हम स्मृति ईरानी को ही चुनेंगे। उन्होंने कहा कि ना एक पैसे का ना एक अठन्नी का काम किया है राहुल गांधी।
देखो, जब तक राहुल राजीव गांधी थे यहाँ पर तब तक अमेठी जानी गई। अब लोग आते हैं अमेठी के पूरे हिंदुस्तान में नाम है, लेकिन जब से राजीव गांधी चले गए लोग कहते हैं वीआईपी सीट है, वीआईपी सीट। किस बात की वीआईपी सीट है?
उस राजीव गांधी खत्म होने के बाद श्रीमती सोनिया गांधी दो बार, डॉक्टर कैप्टन सतीश शर्मा संभवतः दो बार और राहुल गांधी संभवतः तीन बार। नाम मात्र का विकास हुआ है। अगली बार हम लोगों ने प्रयास किया कि स्मृति ईरानी को जिताया जाए, लेकिन कारण बस संयोग बस हार गए। हम लोग विचार कर सोचते हैं कि अब की बार हर हाल में स्मृति ईरानी को जिताया जाए।
क्या सिर्फ नाम भर का ही यहाँ पे विकास हुआ है सर अमेठी में?
देखिए, ये बात तो सत्य है कि जिस हिसाब से ब्रांड नेम है राहुल गांधी का, उस हिसाब से विकास तो नहीं हो पाया है, ये सत्य है। लेकिन ये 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 भी सत्य है कि अगर अमेठी जानी जाती है तो राजीव गांधी और राहुल के नाम से विश्व भर में पहचान है इसकी। अगर इसको माइनस कर दीजिए तो यहाँ कुछ बचेगा नहीं आपको। तमाम लोकसभा क्षेत्र हैं जिनका कोई नाम लेने वाला नहीं है। हम इस पर तो नहीं जा रहे हैं, अभी तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये क्या करेंगी या वो क्या करेंगे, लेकिन ये सत्य है कि जितना होना चाहिए था विकास तो नहीं हुआ।
लेकिन आपने कहा कि अगर आज अमेठी जानी जाती है तो राहुल गांधी के नाम से।
जी हाँ, ये सत्य है।
सर आपको भी यही लगता है कि आज अगर अमेठी जानी जाती राहुल गांधी जी के नाम?
राहुल गांधी के नाम से नहीं जाती, श्री राजीव गांधी के नाम से जानी जाती। जो उन्होंने काम किया अमेठी के लिए वो बहुत बढ़िया काम था, इसी के लिए अमेठी राहुल राजीव गांधी के नाम से जाती है, ना कि राहुल गांधी के नाम से जानी जाती है।
सर जो एक बात
राजीव गांधी जैसे मर गए तो अब आप किसके नाम से जानी जाती है अमेठी? राजीव गांधी खत्म हो गए तो आप किसके नाम से? एक ब्रांड नेम तो है ही है, चाहे जो हो।
चलिए, इन्होंने कह दिया कि अमेठी को राहुल गांधी ने एक ब्रांड नेम दिया है। ब्रांड नेम बता दिया है कि अमेठी का जो ब्रांड नेम है राहुल गांधी।
कुछ नहीं, ब्रांड नेम है सिर्फ कांग्रेस को यहाँ तक अभी तक जिताया जाता था कांग्रेस को। ब्रांड नाम काहे का है भाई, क्या किया इन्होंने? ब्रांड नेम इनका कुछ नहीं है। इसलिए जब कोई जो काम करता है, इनके पूर्वजों ने जो काम किया है उनके वजह से है ये ब्रांड नेम, मने तो नील है, कुछ नहीं है। बस वही है कि पैतृक संपत्ति को
लेकिन अभी कह रहे हैं कि अब जब आऊंगा तो अब गरीबों को बहत्तर हजार रुपये दूंगा साल का।
अरे अब तो पंद्रह साल में कई गरीब का उद्धार किए भाई, आप कहते हैं
पैंसठ साल में कुछ दिया नहीं, आप क्या दे देंगे? दस साल लगातार सरकार में रहे, कुछ दिया नहीं, आप क्या दे देंगे? क्या दे देंगे वो? दस साल लगातार सरकार में रहे, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री नहीं रहे, modi और सोनिया गांधी, वो राहुल गांधी और सोनिया जी प्रधानमंत्री रही। बहुत साफ बात है। दस साल दिया नहीं, अब क्या दे दोगे तुम? क्या दे दोगे? क्या दिया अमेठी को? कुछ नहीं, सिर्फ लिया यहाँ से, अमेठी का नाम लिया, अमेठी के, अमेठी वालों ने तेर उनका नाम दिया है, कुछ नहीं किया। विकास के नाम पे कुछ नहीं किया। मोहनगंज से रायबरेली चले जाइए, रास्ते में एक्सीडेंट हो जाएगा, मर जाएंगे आप। ये है, ये है अमेठी संसदीय क्षेत्र। देखिए मोहनगंज से जगदीशपुर जाइए, ये है अमेठी रोड, जाइए ना, देखिए अभी जा करके एक्सीडेंट हो जाएगा, रास्ते में मर जाएंगे, मोटरसाइकिल पंचर हो जाएगी, वहां मिलेगा नहीं पंचर बनाने वाला। ये है राजीव राहुल गांधी का क्षेत्र। पंद्रह साल में एक पैसे का काम नहीं किया। जितनी बार ये सांसद हुआ, इसके निधि का एक भी पैसा लगा नहीं, सारा पैसा वापस चला गया। अमेठी संसद अब की बार भी पैसा चला गया, इस पंचवर्षीय का भी पैसा इसका इसके क्षेत्र का गया है।
आप क्या कहता है बहत्तर हजार रुपए देंगे, पहले दिया नहीं, पैंसठ साल के हिसाब दे दो, उसके बाद में फिर देखेंगे। पैंसठ साल में जितना मिलना चाहिए हम लोगों को दे दो, फिर जिता देंगे तुमको, पहले दे के दिखाओ।
जब नहीं किया इतना काम तो प्रियंका गांधी यहाँ आकर डंके की चोट पे कहती मेरा भाई ना जीतेगा प्रधानमंत्री।
बनाती हैं, पांच वर्ष बस मेढक, बरसाती मेढक की तरह आ जाती हैं, भैया को जिता देना। इसके पहले कहाँ रहती हैं? जब अमेठी में लोगों को मुसीबत आती है तो कहाँ रहती हैं वो? दिल्ली में बैठी रहती हैं। दिल्ली से आकर के यहाँ देखो, पहले देखो अमेठी में क्या हो रहा है। और जो बेवकूफ कांग्रेस को वोट करें वो करें, पांच साल बाद आए भैया को वोट कर दो। भैया से नहीं पूछ सकती हो कि भैया ने क्या किया पांच साल में, पंद्रह साल सांसद रहे लगातार, पंद्रह साल में क्या किया भैया ने? भैया से पूछो, उसके बाद भैया को जवाब मिलेगा, आपकी बार अच्छा जवाब मिलेगा।
लेकिन बहन कहती कि अमेठी से हमारा गांधी परिवार का एक इमोशनल अटैचमेंट है, हम ही को मिलेंगे।
इमोशनल कितनी बार करते रहेंगे, कितनी बार इमोशनल करते रहेंगे, कितने दिन हमको भूखे रखेंगे, मर जाएंगे तब। ज्यादा दिन भूखे रहने की जरूरत नहीं है अब, नहीं, अब करने वाला आ गया है, अब करने वाला आ गया है, अब जरूरत नहीं है किसी दूसरे की, ना राहुल गांधी की जरूरत है, ना प्रियंका गांधी की जरूरत है। अब देश में करने वाला आ गया है, उसी के हाथ, उसी को मजबूत करना है। बात
अब देश में करने वाला आ गया। सर आपको क्या लगता है किसकी तरफ इशारा है?
modi जी की तरफ। modi है तो मुमकिन है।
लेकिन भाई के बाद अब बहन भी कहती है कि देश का चौकीदार चोर है। चौकीदार तो सिर्फ अमीरों के होते हैं, गरीबों का तो कोई होता नहीं।
हर व्यक्ति अपने अपने घर का चौकीदार होता है, हर व्यक्ति चौकीदार होता है। अगर चौकीदार चोर है तो सोच लीजिए फिर क्या है। राहुल गांधी खुद चोर है, चोर उल्टा चोर कोतवाल का डांटे, नंगा नाचे फाटे का, बस यही बात।
और अब तो कहते हैं कि लोग चाहते हैं कि रॉबर्ट वाड्रा भी राजनीति में आ जाए। सर
इसलिए वो प्रियंका गांधी को इसीलिए लाया गया, प्रियंका गांधी को इसीलिए लाया गया, रॉबर्ट वड्रा को जांच में फंस रहा है, वो वो घोटाले में जा रहा है, अपने पति को बचाने के लिए प्रियंका गांधी यहाँ आई हैं, अन्यथा आदमी तुमको नहीं आना। और अगर आना भी है तो modi के खिलाफ वाराणसी से कांग्रेस को प्रियंका गांधी को लड़ा देना चाहिए। अगर उनके अंदर दम है तो वाराणसी से modi के सामने लड़ा दें और उसके बाद मानते हैं कि इनको राजनीति करना है, अन्यथा वो सिर्फ वड्रा को बचाने के लिए आई।
सर आपको भी लगता है सर सर आपको भी लगता है कि सर का कहना है कि वाड्रा को बचाने के लिए अब प्रियंका भी चाहती राजनीति?
हाँ बिल्कुल सही, सोलह है ना, यही बात है। हाँ नहीं तो और काहे नहीं लड़ी अब तक। अब जब फंस गए वो तो निकल के बाहर आई कि हमारे नाम पे हो जा रहा। हाँ देखो का होत है।
अभी रोड शो हुआ तो वाड्रा भी आए, वो भी बोले कि राहुल ही जीतेंगे यहाँ से।
अरे तो बोले तो बोलबे करी हैं, वो तो सबे कहते।
वो तो बता रहे हैं सरकार भी बन रही है।
अरे सुपर्णखा जब रावण का गई रहा तो कहा रा, राम नहीं जीते मोर भैया जीते, राम नहीं जीते मोर भैया जीते, लेकिन का हुआ, नाक कट गई, चली गई, बस यही हुआ।
बाटा जी कहते हैं बड़ा बदलाव आने वाला है देश में, modi हटे हटाओ देश बचाओ।
नहीं, modi हटेंगे नहीं, modi रहेंगे। बदलाव इतना होगा कि ये जीजा साले की दुकान जेल में लगेगी। और हम लोगों अमेठी वासियों को एक अच्छा घर का पुरखा चाहिए। वो राहुल जी में इतनी गट्स दिखाई नहीं दे रहे, टाइप के आदमी नहीं चल पाएंगे। स्मृति ईरानी जी बिल्कुल सही है। हमको एक अच्छा और स्वच्छ छवि वाली अगुआ चाहिए, हमारे घर का पुरखा चाहिए, बस यही कहना।
अच्छा सर, एक सवाल ये भी आता है ना, हाँ सर आपको क्या लगता है, अभी तक आपने जो सुनी बात लोगों की, क्या लगता है इस बार अमेठी में राहुल जी या फिर स्मृति ईरानी?
अरे स्मृति ईरानी बम्पर रोटन से जीती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम्म। स्मृति ईरानी बहुत काम किया है, जब से वो हारी भी हैं तो अमेठी से उनका नाता जुड़ा रहा, हर महीने हर तीसरे महीने आती हैं। और राहुल गांधी तो तब आते हैं जब इलेक्शन होता है, अपनी बहन को भी ले आते हैं, चलिए प्रचार कर दीजिए हमारा, हम वोट जीत जाएं।
अब तो जीजाजी भी आ रहे हैं बार,
अब जीजा जी भी आ रहे हैं, अभी देखो और को लाए, अब सास को ले आएंगे, ससुर को ले आएंगे, सबको ले आएंगे ना, जीतना है। और इनको कोई विकास विकास करते नहीं है। और वो जो है राहुल राजीव गांधी के नाम पर जीतते चले आ रहे हैं, विरासत में इनको जीत मिली है। अब अमेठी विरासत की नहीं रह गई, अब काम चाहिए, विरासत नहीं, विरासत बहुत हो गया।
यानी कि अमेठी मांगे काम।
हाँ, अमेठी मांगे काम। हम लोगों ने पंद्रह साल वोट खूब आँखी मूंद कर दिया, अरे भैया राजीव गांधी का लड़का, इसको वोट दीजिए, ये जीत जाए बेचारा। हाँ, इसको बेचारा जिता देते थे हम लोग, अब बेचारा बेचारा कुछ नहीं। स्मृति ईरानी जीतेंगे, बम्फर वोटों से जीतेंगी।
अच्छा चलिए सर, एक सवाल ये बनता है, वो कौन सी बात है जो स्मृति ईरानी में है वो राहुल गांधी में नहीं है, आपको जो दिखता
गांधी में स्मृति ईरानी हारने के बाद भी हम लोगों से संपर्क किया, बराबर हम लोगों के साथ आती जाती रही। कहीं आग लगी तो उन्होंने ट्रकों सामान भेज दिया, राहुल गांधी उनके देखने के बाद वो भेजती हैं। राहुल गांधी को पहले भेजना चाहिए, वो सांसद हैं वहाँ के, तो उनको पहले भेजना चाहिए कि ना कि स्मृति ईरानी को पहले भेजना चाहिए सामान। कंबल भेजे वो, अनाज भेजे वो, सबसे पहले स्मृति ईरानी भेजती हैं। और राहुल गांधी का क्षेत्र है, पहले राहुल गांधी को भेजना चाहिए, उसके बाद स्मृति ईरानी को भेजना चाहिए ना, ना कि स्मृति ईरानी पहले भेजती हैं, राहुल गांधी बाद में भेजते हैं। ऐसा उनके दिखाने के लिए करते हैं वो, नहीं तो वो कुछ ना भेजें, मगर वो समझती हैं स्मृति ईरानी ने भेज दिया है, अगर हम नहीं भेजेंगे तो हमारा क्षेत्र है, हमारा बेइज्जती होगा, इसलिए वो सामान भेजती हैं।
यानी कि राहुल राहुल गांधी जी दिखावा करते हैं। सर आपको क्या लगता है स्मृति ईरानी और राहुल गांधी में फर्क क्या है?
फर्क तो एक बात बता दें हम आपको, हमको तो नेता सब एक जैसे दिखाई पड़ते हैं, फर्क कुछ नहीं है। फर्क तुझ में और मुझ में है इतना सखी, तू जहाँ को चली मैं जहाँ से चली।
चलिए इन्होंने तो बता दिया दोनों के दोनों एक जैसी हैं। आपको क्या लगता है सर, आपको भी लगता है कि स्मृति ईरानी भी राहुल जैसी हैं?
नो, नहीं, कभी नहीं,
अरे ये तो समर्थक है भाई।
कभी नहीं।
कोई ऐसी खूबी जो आपको लगता है वो स्मृति ईरानी में है, राहुल गांधी में?
देखो, स्मृति ने हारने के बावजूद कम से कम अड़तीस बार आई। कभी स्मृति ईरानी आने के बाद राहुल गांधी यहाँ आते हैं। अगर स्मृति ईरानी का दौरा लग गया तो उनका दौरा लगता है, पहले क्यों नहीं लगा इनका दौरा आज तक? स्मृति आई तो उनके बाद आई, बस।
सर आपको भी यही लगता है?
नहीं नहीं, वो तो यहाँ आए ही नहीं तिलोई विधानसभा में, पाँच साल का समय बीत गया। भाई आप लोग खड़े हैं, बताइए ना कि तिलोई आए क्या, इस तिराहे पे आए? नहीं आए,
एक बार भी नहीं आए राहुल गांधी?
नहीं आए। अब आएगा वो, अब आएगा, इलेक्शन आ गया ना, अब आएगा वो, दौड़ के आएगा, अब आएगा, उसकी बहन आएगी, सब आ रहे हैं। लेकिन पांच साल इलेक्शन को बीत जाने के बाद इस तिराहे पे वो नहीं दिखाई पड़ा।
एक बार भी सुध नहीं ली राहुल गांधी ने?
ना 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 ना, कतई नहीं, कतई बिल्कुल आता ही नहीं वो। वो तो हम लोग विरासत में जिता देते हैं ना, वीआईपी हो जाएंगे। अरे क्या वीआईपी हो जाएंगे, खाने के लिए निवाला नहीं मिलेगा, वीआईपी होकर के घूमेंगे हम। हमारे यहाँ बिजली नहीं होगी, हम वीआईपी बन के घूमेंगे। नहरों में पानी नहीं होगा, वीआईपी बन के घूमेंगे। हमको समय पे खाद नहीं मिलेगी तो हम वीआईपी बन के घूमेंगे। हमें बीज नहीं मिलेगा तो हम वीआईपी। लेकिन अब हमको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो हमको मिल रही है, मिलना शुरू हुई है। अभी हमको साठ परसेंट मिला है, चालीस बाकी है, वो भी अब की बार ये पाँच साल सरकार बनने के बाद हमको मिल जाएगी। बस।
अच्छा सर आप बताइए, स्मृति ईरानी और राहुल गांधी में क्या फर्क है सर? आपसे ज्यादा कौन अच्छा?
वह पढ़ा पढ़ावा पढ़त थी और वो अपने मन से पढ़त थी, पर फर्क इतना है। हाँ, स्मृति ईरानी स्वयं के विचार करती हैं और उनको जो दूसरा आदमी बता देता है वो विचार करते हैं, वो बताते हैं, बस फर्क इतना है, इतना फर्क है, सोच लीजिए।
यानी कि राहुल जी दूसरे के इशारे पे काम करते
बस बस बस, दूसरे के इशारों पर काम करें तो बहुत नहीं इशारा दे वाला है। कहाँ का कहें, दूसरे के पढ़ावा पढ़ा थी बस।
ये राहुल गांधी का घर है, तीन चार लाख वोटों से जीतेंगे यहाँ पे।
हैं। राहुल गांधी जी का गढ़ है, तीन चार लाख वोटों से जीतेंगे।
जो तीन चार लाख वोटों से, तीन चार लाख वोटों से जीता था, अगली बार क्या किया उन्होंने इसकी बताने की जरूरत नहीं है। तब वो एक लाख सात हजार से जीता, अब की बार वो दो लाख चौदह हजार से हार जाएगा।
हार जाएंगे राहुल गांधी, तो सर वायनाड क्यों चले गए फिर?
कतई नहीं हारेंगे।
क्या उन्हें हार का डर नहीं था?
वो आते हैं, उनको कोई डर नहीं, उनका घर है ये। बाहर बाहर देख रहे हैं, उनका घर है, वो तो आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अगर दोनों जगह से जीत गए क्या छोड़ेंगे नहीं क्या अमेठी को?
ये अमेठी कतई नहीं छोड़ेंगे, उनका घर है, वो कहाँ छोड़ेंगे।
अगर डर नहीं था तो वायनाड क्यों गए सर बताइए?
हाँ? वो तो आना जाना लगे रहता है, दूसरे घर में क्या देखें।
ये तो कह रहे राहुल गांधी का घर है।
हाँ हाँ, टूर करने आते हैं, एंजॉय करने आते हैं बस, और और का एंजॉय करने आते हैं यहाँ, और काम करने थोड़े आते हैं।
एंजॉय करने बाहर नहीं जाता, हम लोग लखनऊ जाते हैं, हम लोग दिल्ली जाते हैं एंजॉय करने, तो अमेठी एंजॉय करने आता है।
ये बाहर निकल जाते हैं, विदेश जाते हैं, यहाँ कहाँ आते हैं? अब नहीं, आप क्या आए होंगे भाई, हम नहीं जानते, लेकिन हम लोगों ने नहीं देखा उनको।
अरे यहाँ कितनी बार होली, दीपावली, त्यौहार कितनी बार आए, पाँच साल बीत जाते, घर में लोग बाहर रहते, विदेशों में रहते, तो त्यौहार करने तो आ जाते, आज तक कभी आए नहीं है। एक भी त्यौहार बता दिए ना, होली, दशहरा, दीपावली, रक्षाबंधन, कहीं कुछ नहीं। दीदी जी भी राखी बांधने नहीं आती, पंद्रह सालों से कभी नहीं बांधा है। स्मृति जी तो आई थी, राखी बांधी है हम लोगों के, तो हम लोग जानते हैं। अब की पत्ता साफ है भैया।
आपकी पत्ता साफ है, आप ही इशारा कर रहे सीधा।
पत्ता साहब नहीं मैडम, वो आपकी चार लाख वोट से जीत रहे हैं, हाँ, और देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।
देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।
पंद्रह साल में राहुल पंद्रह साल में राहुल गांधी जी ने अमेठी क्षेत्र में सिर्फ गड्ढा किया है, कभी उसको देखने नहीं आए कि क्या हो रहा। हमारे क्षेत्र में लोग साइकिल से लोग नहीं चल पाते थे, तो आज कोई भावना में नहीं बहेगा। यहाँ की जनता जो है भारतीय जनता पार्टी को वोट करेगी, स्मृति ईरानी जी को भारी बहुमतों से जिताएगी। कांग्रेस कहीं नहीं है।
कांग्रेस कहीं नहीं। आप में से कोई है जो बोले कि कांग्रेस है इनके अलावा?
आप मीडिया वाले हैं, शायद आप इंदिरा जी को जानती होंगी, राजीव जी को जानती होंगी, ठीक है। और जिस दिन काउंटिंग होगा ना, उस दिन आप कांग्रेस के बारे में जानिएगा, बस इतने मुझे कहना।
जिस दिन काउंटिंग होगा उस दिन आप जानिएगा।
एक समय था, एक समय था जब, एक समय था जब हम बहुत छोटे थे, जब कांग्रेस का नाम चलता था, काम चलता था, नाम चलता था, तब वो पूरी बहुमत में रहती थी इंदिरा जी। और राहुल जी का समय आ गया कि रायबरेली अमेठी छोड़ के ही सब पत्ता साफ हो गया। अब की बार दोनों जगह से भी पत्ता साफ होना है, रायबरेली अमेठी एकदम साफ, यूपी से मामला साफ, अब एकदम कलर एंड बिल्कुल फिक्स है स्मृति ईरानी जी।